हलो फ्रेंज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल लाइफ हेल्थ और एक बार विजय में आपके साथ जुड़ चुकी हूँ स्वारांजली और फ्रेंज आज हम बात करने वाले हैं चाय पीने से क्या होता है यदि आप ज्यादा चाय पीते हैं तो इसके क्या-क्या नुकसान उठाने पड़ सकते हैं आपको तो इसी विशय में आज हम आप से बात करने वाले हैं तो यदि आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो हमारे साथ सुरू से लेकर अन्तर तक जुड़े रहे तो आईए फ्रेंज जानते हैं चाय पीने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं आपको दोस्तों कुछ लोगों को चाय की ऐसी आदत होती है कि उन्हें जितनी बार चाय के लिए पुछा जाए उनका जवाब हाँ में ही होता है कुछ लोग दिन में दो बार चाय पीते हैं तो कुछ लोग भी चार बार पी लेते हैं तो आईए फ्रेंस जानते हैं जादा चाई पीने के क्या-क्या नुकसान होते हैं नमबर एक दातों का पीला पड़ जाना चाई आपके खुबसूरत दातों को पीला बना देता है चाई में मौजूद एसिड और टैनी दातों को पीला करने में मदद करती है और जब आप इसका अधिक सेवन करने लगते हैं तो यह और भी ज़्यादा पीले हो जाते हैं आपके दान्ट नमबर दू नींद ना आने की समस्या जब आप अधिक चाय का सेवन करते हैं तो आपकी नींद में इसका खलल पड़ता है आपने अकसर देखा होगा जब किसी को नींद आती है तो ऐसा बोलते हैं कि चाय पीलो चाय पीने से नींद दूर भाग जाएगी तो ऐसा ही होता है जब आप ज़्यादा चाय का सेवन करते हैं तो आपको नींद ना आने की समस्या पैदा हो जाती है नमबर तीन आपको बार बार ट्वाइलेट जाना पड़ता है आपको पिशाब ज़्यादा आने लगती है येदि आप अधिक चाय का सेवन करते हैं तो नमबर चार चिंता और बेचैनी चाय में अधिक कैफीन होने की कारण आपके शरीर पर इसका गहरा असर पड़ता है और आपको चिंता और बेचैनी महसूस होने लगती है चाय को आप जितना उबालते हैं उतना ही कैफीन जादा हो जाती है चाय में और आपको उतना ही दिक करती है नंबर पांच कभज़ की परशानी कुछ लोगों का ऐसा मानना है यह वी सेवन करते हैं तो उन्हें mettre प्र प्रेसानी नहीं होती तो ऊप पीने से आपको कभज़ की समस्य उत्पन होगने लगती है क्योंकि चाय में दूद का सेवन भी किया जाता है यदि आप खाली पेट चाय का सेवन कर लेते हैं तो आपको मितली जैसी समस्या हो जाती है का जी मिचलाने लगता है सूजन की समस्या यदि आप अधिक चाय का सेवन करते हैं तो आपको सूजन की समस्या भी हो सकती है क्योंकि चाय सरीर में निरजली करण पैदा करता है जिससे आपको सरीर में सूजन की समस्या भी देखने को मिल सकती है नमबर आठ प्रोसेश्ट कैंसर जो बुरुस अधिक चाय का सेवन करते हैं उन पुरुषों को प्रोसेस्ट कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है नमबर 9, पेट में जलन टाई में मौजूद कैफीन और एसिड पेट में जलन की समस्या पैदा कर देते हैं चाई से सरीर में एसिड अधिक उत्पन होने लगता है जिससे पेट में जलन की समस्या होती है नमबर 10, गर्वती महिलाओं को चाई का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे उनके होनी वाले बच्ची को नुकसान पहुं सकता है गर्वपात की समस्या हो सकती है नमबर 11, हिर्दे से समंधित समस्याई हो सकती है, यदि आप अधिक चाई का सेवन करते हैं हार्ट से समन्धित आपको कई परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है सिरदर्द की समस्या कुछ लोगों का कहना है कि या तो उनका सरदर्द ठीक हो जाता है लेकिन ऐसा नहीं होता है जब आप टाइम टू टाइम चाई पीते रहते हैं तो आपको उसकी आदत बढ़ जाती है जब आपको चाई की तलब होती है तब आपको सिर्डर्द की समस्या उत्पन होने लगती है चाई एक नशे की तरह काम करती है नमबर तेरा चाय का सेवन करने से आपके सरीर में पोसक तत्तों की कमी उत्पन होने लगती है और आपके सरीर में खोन की भी कमी हो जाती है आपके सरीर में आईरन की कमी मैसूस हो सकती है आपको जिसकी वज़े से आप एनिमिक हो सकते हैं नमबर चौदा, कैफीन पर निर्भरता, जब आप चाय का सेवन लगातार करते हैं, बहुत अधिक मातरा में करने लगते हैं, तो आप कैफीन पर निर्भर हो जाते हैं, आपको कैफीन की आदत हो जाती है, इसलिए जितनी जल्दी हो सके आप चाय को कम कर दे या फिर हो सके त सब्सक्राइब करना पले बाई गाईज